भारत में तो अगले साल लोकसपा चुनाव होने ही वाले हैं देश का सियासी पारा भी चड़ा हुआ है लेकिन ऐसा ही कुछ अमारिका में भी देखने को मिल रहा है अमारिका में भी अगले साल राश्टपती चुनाव होने है इस बीच एक सर्वे में सामने आया है कि अमारिक जो में जो बाइडन से डॉनल्ड ट्रम्प आगी है CNN के सर्वे के मुताबिक Arizona, Michigan, Georgia, Nevada, Wisconsin और Peninsulavia में ट्रम्प लोगों की पहली पसंद बने हुए है ये वही राज़े हैं जिनमें 2020 के चुनाव में ट्रम्प को शिकस्त मिली थी सर्वे में बताया गया है कि ट्रम्प को जो बाइडन से 5% वोट ज्यादा मिल सकता है इसके अलावा Michigan में ट्रम्प को बाइडन से 10% वोट ज्यादा मिल सकता है अमेरिकी राश्ट्रपती जो बाइडन के लिए चुनाव आसान नहीं होने वाले हैं क्योंकि उनके साथ कई चुनावतिया है बाइडन की नीतियों को लेकर अमारिका में काफी नाराज़गी है लोगों का मानना है कि घरिलू और अंतराश्ट्रे दोनों ही जगे पर बाइडन की नीतियां कारगर साबित नहीं हुई है इसके अलावा आर्थिक मामलों में भी बाइडन की नीतियां अमारिकी जनता को बहुत हद तक राज नहीं आई है अमारिकी चुनाव को लेकर मौनिंग कंसल्ट पोल के सर्वे में दावा किया गया है कि अमारिकी राश्ट्रपती उतरी कैरोलीना में 11 अंकों से ट्रंप से पीछे चल रहे हैं वही जॉर्जिया में 7 अंक, निवेदा में 5 अंक, मिशिगन में 4 अंक, एरिजोना में 3 अंक और विसकॉंसन में 6 अंक से बाइडन ट्रंप से पीछे चल रहे हैं